Hello friends, welcome to our channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आखिर क्यों मनाया जाता है चौदह तारीख को, यानी चौदह फरवरी को valentine day. तो इसका इतिहास है कुछ खास, तो आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में। तो इस वीडियो में आप ये चीज़ जानेंगे कि ये जो हिस्ट्री है ये कहाँ से है और कैसे ये आई है अब तक। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो ये हिस्ट्री शुरू होती है रोम के एक राजा से। तो रोम के एक राजा ने अपने राज्य को इस प्रकार बनाया कि वहाँ के जो जितने भी सैनिक थे उन सबको विवाह करने से मना कर दिया। उनसे उनको ये लगता था राजा की कि अगर सैनिकों की शादी हो गई तो वे युद्ध में पूरी तरह ध्यान नहीं दे पाएंगे और हम युद्ध हार सकते हैं, जिसके कारण वहाँ के सभी सैनिक विवाह करने से डरते थे। और राजा का आदेश था कि अगर कोई भी सैनिक हमारे राज्य में विवाह करेगा किसी भी कन्या से तो उसे फांसी की सज़ा सुना दी जाएगी। इस कारण से सभी सैनिक बड़े ही चिंतित और बड़े ही दुखद में फंस गए थे और वहाँ के राजा ने इस बात को पूरे राज्य में फैला दिया था। इन सबसे सैनिकों में बड़ी दुख की भावना पैदा हो गई थी। लेकिन ये भावना एक वहाँ के संत, जो कि valentine नाम था उनका, उन संत का नाम valentine था, उन्हें ये सब बातें अच्छी नहीं लगी और वे इनका विरोध करना चाहते थे, जिसके कारण संत valentine, जिसके नाम पर valentine मनाया जाता है, अभी मैं बताऊंगा, ठीक ना। तो valentine ने सभी सैनिकों की चुपके चुपके शादी करवानी शुरू कर दी और आखिर सच ये छुपाई छुपी कितना दिन तक चलता। अंत में सैनिक पकड़े गए कि ये चुपके चुपके सैनिकों की शादी करवाते हैं। तब संत valentine को पकड़ के जो राजा थे अपने कारावास में डाल दिए सैनिकों, जो मुस्लिम सैनिक थे उनके साथ। फिर अचानक एक दिन राजा की बेटी यानी जेलर की बेटी की जो आंखें थीं वो अस्वस्थ रहने लगी। तो सबको पता था कि ये जो संत हैं ये कुछ ऐसी चीज़ें जानते हैं जिनसे इनकी आंखों की रोशनी आ सकती है पुनः। तब संत ने उनकी बेटी को ठीक कर दी, लेकिन फिर भी नहीं छोड़ा और अंत में उनकी फांसी की डेट फिक्स कर दी गई चौदह फरवरी को। और चौदह फरवरी को फांसी की डेट फिक्स कर दी, लेकिन राजा की बेटी उनके साथ घुल मिल गई थी, जिसके कारण संत ने अपने जो चौदह फरवरी फांसी का दिन थी अपने अंतिम सांस में लिखा कि अलविदा तुम्हारा valentine. उसी की याद में यानी संत valentine की याद में ही ये दिन मनाया जाता है। संत valentine के दिन में ये valentine दिवस मनाया जाता है। तो ये कहानी शुरू हुई थी रोम से, जो कि आज ये पूरे विश्व में फैल चुकी है। तो दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों, valentine day एक दूसरे को प्यार का इजहार करने के माध्यम में होता है, ना कि प्रेमी प्रेमिका। सबके साथ आप इसे कर सकते हैं, चाहे दोस्त हो चाहे कोई आपका सगा हो।